नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के चेयरमैन mukesh ambani दरअसल दर्शन पूजन करने के लिए बद्रीनाथ और Kedarnath धाम गए। इस दौरान उन्होंने करोड़ों रुपए मंदिर में दान किए। इसी के साथ ही उन्होंने ये वादा किया कि वो 5G internet की सुविधा और इसी के साथ ही वहां पर डॉक्टरों की तैनाती करवाएंगे और आईसीयू भी बनवाएंगे। आपको बता दें कि बद्रीनाथ और Kedarnath धाम जो है वो पहाड़ों में स्थित है, जिसकी वजह से वहां पर जो यात्री होते हैं उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से वहां पर डॉक्टर्स हमेशा तैनात रहने चाहिए। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए mukesh ambani ने यह वादा किया है कि वहां पर वो डॉक्टरों की टीम को भी तैनात करेंगे। इसी के साथ ही जिस तरीके से उन्होंने करोड़ों रुपए मंदिर को डोनेट किए हैं, इसको लेकर के कहीं ना कहीं खलबली मची हुई है विरोधियों में भी, क्योंकि लगातार विपक्षी पार्टी ये कहती रहती है कि जितने भी जो बिजनेसमैन हैं India के, वो लगातार अपने कमाई जो है सिर्फ अपनी प्रॉफिट के लिए करते हैं और लोगों से, जनता से कोई उनका लेना देना नहीं है, बल्कि जनता के पैसों से ही वो इतने ज़्यादा अमीर बन रहे हैं, अमीर बिजनेसमैन बन रहे हैं। इसके बावजूद वो इस तरीके से कोई भी चीज़ें नहीं करते। लेकिन जिस तरीके से mukesh ambani लगातार डोनेशंस वगैरह करते रहते हैं, उसको लेकर के जिक्र होता रहता है। और इन दिनों वो लगातार कभी साउथ के मंदिर में जा रहे हैं और कभी उत्तराखंड के मंदिरों में जा रहे हैं और बाकायदा डोनेशंस भी कर रहे हैं, दर्शन पूजन कर रहे हैं। इसी के साथ ही आपको बता दें कि गौतम अडानी भी लगातार डोनेशंस करते रहते हैं, ट्रस्ट को डोनेशन करते हैं और इसी के साथ ही कई तरीके की जो स्कीम्स होती हैं उसके तहत भी डोनेशंस किया जाता है उनके संस्था के द्वारा, उनकी कंपनी के द्वारा। इसी के साथ ही अगर mukesh ambani की बात की जाए तो mukesh ambani की पत्नी नीता अंबानी भी कई सारे चैरिटीज चलाती हैं, कई सारे फाउंडेशंस हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज के नाम पर, और वो हमेशा जो छोटे बच्चे होते हैं, जो अनाथ बच्चे होते हैं, उनको शिक्षा और इसी के साथ ही उनके स्वास्थ्य पर भी काम करती रहती है। तो शायद ये चीज़ें विपक्षी पार्टियों को नहीं दिखाई देती है, जिसकी वजह से वो लगातार देश के जो अमीर बिजनेसमैन हैं, अमीर शख्स हैं, उसके खिलाफ लगातार बोलते हुए नजर आते हैं और उनको प्रधानमंत्री का दोस्त बताते हैं। और उनकी तरफ से यही बातें बार-बार कही जाती है कि ये पीएम के दोस्त हैं, इस वजह से इन्हें फायदा पहुंचाया जाता है और तमाम जो इंडस्ट्रीज है उनको प्राइवेट करवाया जा रहा है। तमाम जो चीज़ें हैं, चाहे फिर वो एयरलाइंस हो, रेलवे स्टेशंस हो, उनसे प्रॉफिट कमाने का काम जो है अपने दोस्तों को पीएम के द्वारा करवाया जाता है। लेकिन देखने को मिलता है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात करें या फिर अडानी ग्रुप्स की बात करें, ये लगातार देश के विकास में भी आगे रही है। इसी के साथ ही रतन टाटा का जो ग्रुप रहा है वो भी देश में हमेशा से ही काम करता रहा है, देश के भविष्य के लिए काम कर रहा, करता रहा है और कहीं ना कहीं जो देश की अर्थव्यवस्था बढ़ रही है उनमें इन लोगों का भी योगदान है, इनके बिजनेस का योगदान है, जिसकी वजह से आज देश की इकोनॉमी जो है वो चर्चा का विषय विश्व भर में बनी हुई है। बता दें रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के चेयरमैन और विश्व के नौवें सबसे अमीर शख्स mukesh ambani गुरुवार को उत्तराखंड के Kedarnath और बद्रीनाथ धाम के दर्शन पूजन के लिए पहुंचे। इस दौरान उन्होंने इन दोनों ही मंदिरों को ढाई ढाई करोड़ रुपए का दान भी दिया। सबसे पहले उन्होंने Kedarnath धाम में पूजा अर्चना की, उसके बाद बद्रीनाथ धाम में दर्शन के लिए पहुंचे। आपको बता दें कि इन दोनों ही मंदिर की समितियों को पांच करोड़ रुपए mukesh ambani के द्वारा दान में दिए गए। आपको बता दें कि वो नॉर्मल श्रद्धालुओं की तरह ही मंदिर में गए, दर्शन पूजन करें और बाकायदा गर्भगृह में ध्यान लगाकर भी वो कुछ वक्त बैठे थे, कुछ वक्त उन्होंने बिताया। इसी के साथ ही बता दें कि 2015 से वो हर साल Kedarnath बद्रीनाथ के दौरे पर आते रहे हैं। दरअसल भगवान बद्री विशाल के प्रति mukesh ambani की अटूट आस्था है, इसलिए हर साल वो भगवान बद्री विशाल के दर्शन करना नहीं भूलते। आपको बता दें कि mukesh ambani भारत के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति हैं। भारत में पहले स्थान पर दस दशमलव तिरालीस लाख करोड़ रुपए की संपत्ति के साथ गौतम अडानी हैं, जो कि दुनिया के चौथे अमीर शख्स भी हैं। वहीं mukesh ambani की संपत्ति फिलहाल सात दशमलव चौवन लाख करोड़ रुपए की है। कुछ दिनों पहले एक कुछ दिनों पहले mukesh ambani एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति हुआ करते थे, लेकिन गौतम अडानी ने उन्हें पीछे छोड़ दिया है। फिलहाल अब mukesh ambani अपने बेटे बेटियों अनंत, आकाश और ईशा में कंपनियों की जिम्मेदारी को बांट रहे हैं। इसी के साथ ही अभी वो फिलहाल रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन बने हुए हैं। हाल ही में उन्होंने केरल के गुरुवायूर मंदिर जाकर के दर्शन किया था, जो भगवान श्री कृष्ण का मंदिर है। उनके साथ उनके छोटे बेटे आकाश अंबानी की मंगेतर राधिका मर्चेंट भी मौजूद थी। वहां उन्होंने अन्नदानम यानी कि भोजन और प्रसाद के लिए दान के रूप में डेढ़ करोड़ रुपए को कनिका की भेंट भी की थी। उन्होंने सोपामन यानी कि गर्भगृह में जाकर घी भी अर्पित किया था। वहीं सितंबर में वो प्राचीन वेंकटेश्वर मंदिर भी पहुंचे, जो कि तिरुमला के नजदीक है। आपको बता दें कि राधिका मर्चेंट दरअसल इनकोर हेल्थ केयर के सीईओ वीरेन मर्चेंट की बेटी हैं। अंबानी के साथ मंदिरों के दर्शन के लिए आरआईएल के कई अधिकारी भी गए थे। उन्होंने वहां भी टीडीडी यानी कि तिरुमला तिरुपति देवस्थानम को एक दशमलव पाँच करोड़ रुपए का चेक भी दिया था। हालिया उत्तराखंड दौरे में बद्रीनाथ मंदिर समिति के उपाध्यक्ष किशोर पवार ने उनका स्वागत किया। आपको बता दें कि मुकेश अंबानी गीता पूजा पाठ के भी हिस्सा रहे और उन्होंने Kedarnath बद्रीनाथ दौरे में 5G सुविधा के साथ साथ डॉक्टरों की तैनाती और आईसीयू बनवाने का भी वादा किया है। जिस तरीके से मुकेश अंबानी हो, गौतम अडानी हो या फिर रतन टाटा हो, तमाम ऐसे बिजनेसमैन हैं India के जो कि लगातार देश की अर्थव्यवस्था में कहीं ना कहीं अपना एक छोटा सा सहयोग हमेशा देते हुए नजर आते हैं। लेकिन इसके बावजूद विपक्षी पार्टियां जो हैं इनको कोसते हुए और इनके बारे में विरोध में बोलते हुए नजर आती है। आपको बता दें इसी के साथ ही जहां बड़े-बड़े बिजनेस का नाम बार-बार प्रधानमंत्री Modi के साथ जोड़ा जाता है और ये कहा जाता है कि आ, mukesh ambani, गौतम अडानी या फिर रतन टाटा हो, ये सारे ही गुजरात से आते हैं और उनका प्रधानमंत्री Modi से गहरा दोस्ताना है, जिसकी वजह से पीएम अपने जो भी सरकारी काम होते हैं या जो, जो भी प्रोजेक्ट होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, वो कहीं ना कहीं इन बिजनेसमैन को देते हैं, जिसकी वजह से इन बिजनेसमैन को प्रॉफिट हो रहा है और लगातार वो देश के सबसे अमीर शख्स बनते जा रहे हैं। लेकिन अगर हम चीज़ों की बात करें, क्वालिटी की बात करें, तो वो कहीं ना कहीं इन्हीं इंडस्ट्रीज़ की वजह से मेंटेन भी की जाती है। आज तक रतन टाटा ग्रुप्स की ओर से जितने भी काम, जितने भी प्रोजेक्ट किए गए हैं, उनमें कोई भी खामियां नज़र नहीं आती, उसकी लोग बड़ाई करते हुए नजर आते हैं। इसी के साथ ही अडानी और अंबानी जो ग्रुप्स हैं उनकी भी लोग तारीफ करते हुए नजर आते हैं। चाहे बात हम तमाम सेक्टर्स की उठा करके कर ले, कोल की कर ले, पेट्रोलियम की कर ले, तमाम ऐसे इंडस्ट्रीज हैं जिनसे इन बिजनेसमैन को मुनाफा लगातार मिलता रहता है। इसके बावजूद विरोधी जो है इसका क्रेडिट सीधे तौर पर कहते हैं कि वो पीएम Modi के दोस्त हैं, इस वजह से उन्हें ये प्रॉफिट मिलता है। लेकिन जिस तरीके से ये बातें आती है, चाहे फिर रतन टाटा की बात कर ले, देश में कभी भी पैंडेमिक का दौर आया हो या फिर लगा हो कि देश को रतन टाटा की ज़रूरत है, तब हमेशा से ही उन्होंने मदद किया है। अपनी अर्थव्यवस्था के तौर पर उन्होंने छोटे ही रकम की हिस्सा देश के लिए समर्पित किया हो, लेकिन उससे बड़ा मुनाफा देश को मिला। इसी के साथ ही आपको बता दें, लगातार देश जो है बिजनेसमैन जो है देश की अर्थव्यवस्था को प्रॉफिट दे रहे हैं और लगातार देश की अर्थव्यवस्था का जो चर्चा है वो विश्व में हो रहा है। और इसी के साथ ही विश्व की जो बड़े-बड़े अर्थशास्त्री हैं और इसी के साथ ही विश्व बैंकिंग जो संस्थाएं हैं वो भी कहीं ना कहीं भारत की अर्थव्यवस्था की तारीफ करते हुए दिखाई देती है। और इसी के साथ ही आपको बता दें कि लगातार जो भारत के बिजनेसमैन हैं उनका भी जिक्र किया जाता है। आपको बता दें जहां मुकेश अंबानी दुनिया भर में नौवें सबसे अमीर शख्स के रूप में जाने जाते हैं, तो वहीं अगर गौतम अडानी की बात की जाए तो गौतम अडानी को चौथे सबसे अमीर शख्स के नाम पर जाना जाता है। यानी कि उनकी जो कमाई है दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और इससे कहीं ना कहीं देश की अर्थव्यवस्था को भी एक मजबूत उछाल मिल रहा है।
और जिस तरीके से उन्होंने अभी हाल ही में जितने मंदिरों का दौरा किया है तो हर मंदिर में कुछ ना कुछ उन्हें उन्होंने डोनेशन के रूप में पैसे दिए हैं, जिसको लेकर के भी चर्चाएं हो रही है। इसी के साथ ही अगर हम बद्रीनाथ-केदारनाथ मंदिर की बात करें तो यहाँ पर उन्होंने कुछ पैसे डोनेशन तो किए ही, इसी के साथ ही उन्होंने ये वादा किया है मंदिर समिति से कि वहां पर डॉक्टरों की टीम वो तैनात करेंगे, आईसीयू की व्यवस्था करवाएंगे और इसी के साथ ही हाल ही में लॉन्च हुई 5G इंटरनेट की सुविधा भी वहां पर मुहैया कराएंगे। तो ये तमाम जो चीजें हैं वो ये दिखाती है कि mukesh ambani हो, गौतम अडानी हो या फिर रतन टाटा हो, ये तमाम बिजनेसमैन हैं, भले ही ये इनकम जनरेट करते हैं अपनी इंडस्ट्रीज में, लगातार आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन इन सब चीजों को लेकर भी वो कहीं ना कहीं ये दिखाने की कोशिश करते हैं, धर्म को भी साथ में लेकर के चलते हुए नजर आते हैं और ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि देश में अगर संकट भी आएगा तो भी वो साथ खड़े रहेंगे। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे के और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।